नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि K name Wale Log एवं W Naamwalelog यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में Yt Purushottam को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, K name के लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में बहुत ज़्यादा जीवंत, त्वरित, बहुमुखी, संचारित, लेकिन स्वभाव से बेचैन होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में बदलाव करना, परिवर्तन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। कभी भी अपने जीवन में स्थिर होना इस नाम के लोग पसंद नहीं करते हैं। दोस्तों, इसके अलावा इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में बौद्धिक स्तर पर चुनौतियों की तलाश करने वाले होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी के अंदर इस प्रकार का गुण चाहते हैं। मित्रों, W Naamwalelog यदि K name के लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं, K name के लोगों को यदि अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं तो इस नाम के लोगों को अपने ज्ञान एवं अपने बुद्धि के साथ में इस नाम के लोगों के सामने में प्रस्तुत होना होगा, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो K name के लोग W Naamwalelog से ज़्यादा आकर्षित नहीं होते हैं। मित्रों, K name Wale Log बहुत ज़्यादा उत्सुक होते हैं एवं इस नाम के जातक जिस भी व्यक्ति को पसंद करते हैं तो उस व्यक्ति के साथ में हंसी मजाक, मौज मस्ती करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में स्वतंत्र होना, आज़ाद होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि इस नाम के लोग गाने एवं संगीत के बहुत बड़े प्रेमी होते हैं, लेकिन मित्रों इस नाम के लोगों के भीतर भावनात्मक लचीलेपन की कमी बहुत ज़्यादा होती है एवं इस कारण से कभी-कभी इन दोनों के बीच में आपसी अनुकूलता की कमी बहुत ज़्यादा होती है एवं ऐसे हालात में इन दोनों के बीच में बनने वाला संबंध बहुत ज़्यादा खराब होता है। मित्रों, K Name Wale Log एवं W Naam Wale Log, इन दोनों के बारे में सारी बातों को जानने के बाद यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में Yt Purushottam को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम। राधे राधे।